फलो का सेवन हमेशा से सेहत के लिए बेहत फायदिमन माना गया है। ये ना सिर्फ लंबी उम्र बलकी खुबसूर्ती भी देते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि सुबा खाली बेट कौन से फल नहीं खाना चाहिए। आई इस वीडियो में जानते हैं। नमस्कार दोस्तों समस्याओं से लड़ने की ताकत मिलती है। एक्सपर्ट का मानना है कि फलो का सेवन करने वाले लोगों का दिमाग बहुत ज्यादा एक्टिव रहता है। क्यूंकि अलग-अलग फलो में अलग-अलग पोशक तत्व पाय जाते हैं। ऐसे में उनके फायदे भी अलग-अलग होते हैं। इसलिए लोगों को सभी तना के फलो का सेवन करना चाहिए। लेकिन साथ ही इस बात का दिहान भी रखना चाहिए कि कुछ फलो का सेवन खाली पेट नहीं करना चाहिए। नहीं तो सेहत को गंभीर नुकसान पहुँच सकता है। आईए जानते हैं कौन से हैं वो अगला है नाशपाती, नाशपाती सेहत के लिए बहुत ही फायदेमन्ध फल है, इसमें फाइबर का खजाना होता है, लेकिन खाली पेट इसका सेवन नुकसान भी पहुंचा सकता है, इसे शरीर का पाचन प्रकरिया खराब हो सकती है, इसलिए इस फल को भी कभी खाली पेट इसके लावा बात करते हैं केले की, केला सिहत के लिए बहुत फाइदेमंद होता है, लेकिन कई लोगों की यादत होती है कि वो खाली पेट ही इसका सेवन करने लगते हैं, जबकि ऐसा भूल कर भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे स्वास्तसमंदी बहुत सारे नुकसान हो सकते हैं, इसे पाजन समंदी समस्याएं हो सकती हैं और खाली पेट केला खाना दिल के लिए भी नुकसान दायक हो सकता है, इसके लावा बात करते हैं अंगूर की, अंगूर एक साइटरस फल है जिसमें परियाप्त मातरा में एसेट पाया जाता है, और एक्सपर्ट्स कहते हैं कि ऐसेड वाले पालों का सेवन खाली पेट भूलकर भी नहीं करना चाहिए, इसे गैसेट्रिक अलसर और पेट में जलन और गैस की शिकायत हो सकती है, इसके लावा संत्रा भी साइटरस सभळ होता है, इसे भी खाली पेट नहीं खाना चाहिए, फिलाल इस वीडियो में इतना ही अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें